Hey everyone, this is Prem. क्या हाल चाल है मेरे दोस्त? Let me know in the comment section. वैसे अच्छे ही होगे। आज की इस वीडियो की बात करते हैं। आप class 8th में हो, 7th में हो, 9th में हो, 10th में हो, 11th में हो, मेरे भाई एक टॉपिक आपने जरूर पढ़ा होगा अपने इंग्लिश ग्रामर में, articles पढ़ा है articles. लेकिन एक बात गारंटी के साथ मैं तुमको बता सकता हूं, तुमने ना articles के बारे में केवल 30% जानकारी ली है। आज तक आपको जो पढ़ाया गया है वो शायद गलत पढ़ाया गया हो articles के बारे में। अभी 9th and 10th की बात करें तो गैप फिलिंग और एरर करेक्शन में ज्यादातर क्वेश्चन ए, एन और द के यूजेस से पूछे जाते हैं। अगर हम class 7th 8th की बात करें तो उनमें articles नाम का एक अलग चैप्टर ही है। 11th में गैप फिलिंग की एक्सरसाइज पूछी जाती है, उसमें भी द का यूज आता है। तो भाई ये मत पूछो कि आप किस क्लास में हो, बस इस वीडियो को आंख बंद करके पढ़ लो, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम डिटेल्ड में बात करने वाले हैं कि ये articles क्या होते हैं। और इनसाइड द वीडियो मैं आपको ये भी बता रहा हूं मेरे दोस्त कि द को द कब पढ़ते हैं और द को दी कब पढ़ते हैं। तो क्या आप तैयार हैं? चलिए चलते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। articles. अब article सुनते ही आपके दिमाग में सबसे पहली चीज आती होगी ए, एन और द, और यही आनी भी चाहिए क्योंकि articles यही तीनों होते हैं, ए, एन और द। अब हम बात करेंगे जिसके लिए ये पूरी वीडियो बना रहे हैं कि भैया इन articles को आप इस्तेमाल कहां करोगे। सबसे पहले article से एक बात बताओ, ये कौन से पार्ट्स ऑफ स्पीच में आते हैं, ये किस चीज का काम करते हैं। जैसे हमारे पास 8 पार्ट्स ऑफ स्पीच है, noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, conjunction, interjection. इन आठों में से ये articles कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है? ध्यान लगाओ थोड़ा, थोड़ा और सोचो। तो आपको एक चीज बता दूं, ये जो articles है ना, ये हमेशा नाउन के पहले इस्तेमाल होते हैं। तो नाउन के पहले इस्तेमाल होने वाले जितने भी वर्ड हैं वो एडजेक्टिव की कैटेगरी में आते हैं। तो articles एक तरीके का एडजेक्टिव है और articles केवल हमारे पास तीन हैं, ए, एन और द। अब अगर इन तीनों को हम अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड करना चाहें तो हमारे पास articles की दो कैटेगरी मिलती है हमें। सबसे पहला एक हो जाता है इनडिफाइनाइट article, यानी ए और एन। नाम पे ध्यान देना, इनडिफाइनाइट यानी अनिश्चयवाचक articles. और एक होता है हमारा दूसरे कैटेगरी का article जिसको हम डेफाइनाइट articles कहते हैं। ये हमारा इकलौता द को अपने अंदर लेता है। तो articles केवल दो तरीके के होते हैं, एक हो गया डिफाइनाइट article, एक होता है इनडिफाइनाइट article. इन दोनों में फर्क क्या है और इन दोनों का इस्तेमाल कहां होता है, इसको सीखने के लिए एक सिचुएशन तुम्हें देता हूं मैं, ठीक है।
इमेजिन करना, अपने आप को महसूस करना उस जगह। इमेजिन करो कि भाई साहब आज संडे है, तुम घर पे अकेले हो, अ, अकेले नहीं कह सकते, पापा मम्मी भी है, ठीक है। तो सुबह सुबह दरवाजे पे एक नॉक होता है, आप दरवाजा खोलते हो, एक लड़का सामने खड़ा है। वो लड़का आपसे कहता है कि मुझे आपके पापा से बात करनी है। अब इस लड़के की बात आप घर में सीढ़ी पे चढ़ोगे, ऊपर जाओगे पापा के रूम में और कहोगे कि पापा पापा कोई लड़का आया है जो आपसे मिलना चाहता है। या ये भी कह सकते हो कि पापा एक लड़का आया है जो आपसे मिलना चाहता है। ध्यान देना, एक या कोई वर्ड का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि हमें पता नहीं है कि ये जो लड़का है ये कौन है। तो बस इसी को कहते हैं इनडिफाइनाइट, जहां पर हमें नाउन यानी जो सर्व-, संज्ञा है, यानी जिसके पहले article यूज करना है, अगर उस नाउन के बारे में हमें पहले से कुछ ना पता हो तो वो आता है इनडिफाइनाइट की कैटेगरी में, ठीक है। अच्छा, दूसरा सिचुएशन लेते हैं। सेम सिचुएशन, आप सुबह सुबह उठते हो और अगर कोई लड़का आने वाला है आपके पापा से मिलने और आपके पापा ने पहले ही उसके बारे में आपको बता दिया है, उन्होंने कहा है कि बेटा बेटा आज एक लड़का आएगा मिलने, मेरे को, मेरे पास उसे ऊपर भेज देना। तो अब वो लड़का जब आया तो आप क्या करोगे? आप पापा के पास जाओगे, कहोगे कि पापा पापा वो लड़का आया है जो आपसे मिलने आने वाला था। आपकी वर्डिंग चेंज हो जाएगी। जब हमने पहले कहा था कि कोई लड़का आया है जो आपसे मिलना चाहता है, अब ये बदल कर हो जाएगा वही लड़का आया है जो आपसे मिलना चाहता था। तो अब नाउन फिक्स है, हमें पता है कि अब नाउन क्या है, अब नाउन डिफाइनाइट है, मतलब वो लड़के के बारे में बात हो रही है जिसके बारे में आपने बताया था। तो जब हम नाउन को जानते रहें तो हम डिफाइनाइट articles का यूज करेंगे, और अगर हम नाउन को ना जानते रहें तो उसके पहले हम इनडिफाइनाइट articles यानी ए और एन का इस्तेमाल करेंगे। तो डिफाइनाइट और इनडिफाइनाइट एक लाइन में लिख दो, ए और एन ये इनडिफाइनाइट articles हैं, यूज्ड बिफोर अननोन नाउन, ऐसे नाउन जिसके बारे में सेंटेंस में पहली बार बात किया गया हो उसके पहले ए और एन का इस्तेमाल होगा। एंड द जो हमारा डिफाइनाइट article है यूज्ड बिफोर स्पेसिफिक या पर्टिकुलर नाउन, कोई ऐसा नाउन जिसको हम पहले से जानते हो उसके पहले हम डिफाइनाइट article यानी द का इस्तेमाल करेंगे। बस यहीं पर काम खत्म नहीं होता, इनका हम सेपरेटली अलग-अलग भी यूज पढ़ेंगे क्योंकि बहुत डिटेल है ये टॉपिक और बहुत शॉर्ट में खत्म करने की कोशिश करेंगे। अब हम चलते हैं अपनी अगली स्लाइड पर और एक्चुअली जानते हैं यूजेस ऑफ इनडिफाइनाइट articles यानी ए कहां यूज होता है और एन का इस्तेमाल कहां होता है। यार तुमने बचपन में ये चीजें पढ़ रखी होगी, लेकिन बहुत अधूरी और आधी जानकारी आपको दी गई है। पूरी जानकारी आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे। लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि ए और एन आपने बहुत अच्छे से पढ़ लिया है ना, तो आपके स्क्रीन पर कुछ क्वेश्चंस दिख रहे होंगे, उनके सामने हमने गैप रखे हुए हैं। अब फिल करके बताओ कि किसमें ए यूज होगा और किसमें एन यूज होगा। वीडियो को पॉज करो, फिल करो और फिल करने के बाद ये वीडियो स्टार्ट करो। अगर आपने इन क्वेश्चंस को कर लिया है, अच्छे से कर लिया है, सही सही कर लिया है, तब तो आपको ए और एन का यूज आता है। और अगर नहीं कर पाए हो सही सही ना, तो इस वीडियो के अगले दो मिनट को देखो, ए और एन का इस्तेमाल आपको जीवन भर नहीं भूलने वाला है, ये मेरा प्रॉमिस है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं uses of a and an. तो सबसे पहले हम ए का यूज देखते हैं। हम पढ़ते आए हैं कि भैया कॉन्सोनेंट वर्ड के पहले हम ए का यूज करेंगे। बचपन से हम यही पढ़ते आए हैं कि ए ई आई ओ यू को छोड़कर जितने अदर लेटर हैं, अगर कोई वर्ड इनसे स्टार्ट होता है तो उसके पहले हम ए का यूज करेंगे। हम यही तो पढ़ते आए हैं ना। लेकिन थोड़ी सी आपको कंफ्यूजन है मेरे दोस्त, कॉन्सोनेंट वर्ड की बात नहीं होती यहां पर, यहां पर कॉन्सोनेंट साउंड की बात होती है। जी हां, कॉन्सोनेंट साउंड का मतलब होता है कि अगर कोई English का वर्ड क से लेके ज्ञ के बीच में स्टार्ट होता है तो उसके पहले हम ए लगाएंगे, और अगर अ से लेके अह तक स्टार्ट होता है उसके पहले हम एन लगाएंगे। तो ए का यूज तुमको पता चला। ए का यूज क्या होता है? Used before consonant sound. Consonant sound क्या होता है? क से लेके ज्ञ के बीच में अगर कोई शब्द चालू है तो उसको हम कॉन्सोनेंट साउंड कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैंने आपको किया अ यूनियन। क्या लिखा मैंने? अ यूनियन, क्योंकि यूनियन चालू है य से और य क से ज्ञ के बीच में ही तो आता है ना, तो इसके पहले हमने लगा दिया ए। अच्छा, एक और वर्ड लेते हैं, ईयर, वाई ई ए आर। अब अगर ईयर को तुम हिंदी में लिखोगे ना तो ये भी य से चालू होता है और य एज यूजुअल क से ज्ञ के बीच में आता है। तो जब क से ज्ञ के बीच में आता है तो ये है हमारा कॉन्सोनेंट साउंड और इसके पहले हम अगेन अ का यूज करेंगे। ऐसे ही हमारा एमएलए होता है, एमएलए। एमएलए के पहले क्या यूज करोगे, ए या एन? तो मैं आपको फिर से बता दूं, एमएलए को जब लिखना चालू करोगे ना तो ये क से ज्ञ के बीच में नहीं चालू होगा, ये बल्कि अ से अह के बीच में आएगा। एम लिखोगे ना आप, ए फॉर एनक वाला ए लिखोगे फिर म लिखोगे, तो ये तो अ से अह के बीच में आता है, तो ये है वॉवेल साउंड। कॉन्सोनेंट साउंड मतलब ऐसे वर्ड जो क से ज्ञ के बीच में चालू हो। एक वर्ड मैंने यहां पर लिख के देता हूं, यूनिवर्सिटी दिख लो। यूनिवर्सिटी भले वॉवेल से स्टार्ट है लेकिन इसके आगे एन नहीं लगाएंगे। क्यों? क्योंकि यूनिवर्सिटी चालू होता है य से, क से ज्ञ के बीच में आता है यह, तो वो तो कॉन्सोनेंट साउंड में हो गया। तो यूनिवर्सिटी के पहले ए, लेकिन वहीं पर यूनिवर्सिटी की जगह मान लो हमने लिख दिया इंडिपेंडेंस, लिख दिया इंडिपेंडेंस। तो अब एक बात बताओ, इंडिपेंडेंस को जब तुम हिंदी में लिखोगे तो ई, ई वाला इमली से चालू होगा, जो कि अ से अह के बीच में आता है, यानी वॉवेल साउंड है, तो आँख बंद करके एन लगा दो। एक और वर्ड लेते हैं, हम ले लेते हैं M A, M A, M A एक डिग्री होती है। एम ए को ए लगाएँगे या एन लगाएँगे इसके पहले? अब आप बताओ। एम ए पहले हिंदी में लिख के देख लो, चालू किससे हो रहा है? ए फॉर एनक, जो कि अ से अह के बीच में आता है, यानी वॉवेल साउंड है, तो इसके पहले भी हम एन का इस्तेमाल करेंगे। और अगर आपने ए और एन का करेक्ट यूज देख लिया है तो चलिए चलते हैं use of the की तरफ। अब हम चलते हैं अपनी अगली स्लाइड की तरफ, जहाँ पर हम जानेंगे कि भैया द का यूज कहाँ होता है, जो कि एक डिफाइनाइट article है। लेकिन यूज ऑफ डिफाइनाइट article के पहले मैं इसका प्रोनाउंसिएशन आपको बता देता हूँ कि द को द कब पढ़ोगे, द को दी कब पढ़ोगे, क्योंकि ये मोस्ट डिबेटेड टॉपिक है, बहुत लोग डिस्कस करते हैं और पता नहीं लोग तुमको गलत भी बताते होंगे, सही भी बताते होंगे। मैं आज आपको एकदम करेक्ट यूज बताता हूँ कि द को द कब पढ़ोगे और द को दी कब पढ़ोगे मेरे दोस्त। देखो प्रोनाउंसिएशन पर अगर आए तो स्पेलिंग है टी एच ई, इसके दो प्रोनाउंसिएशन है, कभी-कभी इसको हम द पढ़ते हैं, कभी-कभी इसको हम दी पढ़ते हैं। द कहां पढ़ते हैं? बहुत ही सिंपल सा फंडा है, अगर द के बाद कोई कॉन्सोनेंट साउंड का इस्तेमाल होता है, कॉन्सोनेंट साउंड मतलब ऐसा वर्ड जो क और ज्ञ के बीच में किसी भी लेटर से स्टार्ट हो गया हो। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे मैंने लिखा बकेट, मैंने लिखा B U C K E T और इसके आगे हमने लगा दिया टी एच ई, द बकेट। अब एक बात बताओ, बकेट एक वॉवेल साउंड कर रहा है या कॉन्सोनेंट साउंड कर रहा है? कैसे पता करेंगे? पहले देख लो पहला वर्ड क्या है, बकेट को हिंदी में लिख के देख लो। बकेट चालू होता है ब से, जो कि क और ज्ञ के बीच में आ रहा है, यानी एक कॉन्सोनेंट साउंड है। और जब बकेट के पहले टी एच ई यूज होगा तो ये द कहलाएगा, यानी कॉन्सोनेंट साउंड के पहले अगर कोई टी एच ई यूज होता है तो ये द कहलाता है। जैसे एक और एग्जांपल लेते हैं, मैंने लिख दिया, अ, यूनियन, मैंने लिख दिया यू एन आई ओ एन और इसके आगे मैंने लगा लिया टी एच ई। अब बताओ द पढ़ोगे कि दी पढ़ोगे? यूनियन को हिंदी में लिख के देख लेते हैं कि ये वॉवेल साउंड करता है कि कॉन्सोनेंट साउंड करता है। तो अगर हम यूनियन को हिंदी में लिखें तो चालू होता है य से, जो कि एक कॉन्सोनेंट साउंड है, क्योंकि क और ज्ञ के बीच में आता है य। तो इसके पहले जब द का यूज करेंगे तो क्या पढ़ेंगे, द की दी, द पढ़ेंगे। अब आते हैं दी की तरफ, यानी दी कब पढ़ते हैं हम? तो भाई साहब अगर द के बाद कोई वॉवेल साउंड आता है तो हम द को द नहीं बल्कि दी पढ़ने लगते हैं। जैसे वॉवेल साउंड का मतलब क्या होता है, अ से लेके अह के बीच में अगर किसी भी लेटर से स्टार्ट है। जैसे एग्जांपल लेते हैं, मैंने लिख दिया टी एच ई और अम्ब्रेला। अब एक बात बताओ, इसको द अम्ब्रेला पढ़ेंगे कि दी अम्ब्रेला पढ़ेंगे? पहले अम्ब्रेला को हिंदी में लिख के देख लो, किससे स्टार्ट होता है? अ से। अ से स्टार्ट हो रहा है, यानी ये तो वॉवेल साउंड है, क्योंकि अ से अह के बीच में जो चालू होता है वो वॉवेल साउंड कहलाता है। तो जी हाँ, इसको द ना पढ़कर इसको हम दी पढ़ेंगे। एक और एग्जांपल लेते हैं। मैंने लिखा, मैंने लिखा मेरे दोस्त, मैंने लिखा इंडिपेंडेंस, द इंडिपेंडेंस। क्या द इंडिपेंडेंस बोलना सही है या दी इंडिपेंडेंस बोलना सही है? तो आपको बता दूं, इंडिपेंडेंस को जब हिंदी में लिखोगे तो चालू होगा ई वाले इमली से, और ये एक वॉवेल साउंड है, यानी अ से अह के बीच में स्टार्ट हो रहा है, तो इसके पहले जब द का इस्तेमाल होगा तो ये द नहीं बल्कि दी कहलाएगा। तो सिंपल सा फंडा था इनके प्रोनाउंसिएशन का। अगर कॉन्सोनेंट साउंड के पहले द आता है तो ये द कहलाएगा, अगर वॉवेल साउंड के पहले द आता है तो ये द नहीं बल्कि दी कहलाता है। तो अगर आपको ये प्रोनाउंसिएशन वाला पार्ट क्लियर हो गया हो तो चलिए चलते हैं एक्चुअल डिफाइनाइट articles के यूजेस की तरफ। अब आते हैं यूज नंबर वन की तरफ कि भैया द का इस्तेमाल और कहां कहां पर होता है। सबसे पहले यूज्ड बिफोर यूनिक ऑब्जेक्ट्स, ऐसी चीजें जो दुनिया में इकलौती हैं। जैसे कौन कौन सी चीजें भैया जो दुनिया में इकलौती है? हमारा सूरज, सन। जी हाँ, सन को सन नहीं द सन बोलते हैं। अच्छा अच्छा, सन के अलावा और क्या? मून, बिल्कुल मून भी अकेली है, यूनिक ऑब्जेक्ट है कि नहीं? ऐसी चीज जिसके जैसा दुनिया में कोई और ना हो उसको यूनिक ऑब्जेक्ट्स कहते हैं, और हमेशा यूनिक ऑब्जेक्ट्स के सामने हम द का इस्तेमाल करते हैं। The sun, the moon, the earth, the Jupiter, the president of India, क्योंकि प्रेसिडेंट किसी देश में एक ही होता है, किसी भी देश का जो प्रेसिडेंट है उसके सामने द का इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, किसी कंपनी का सीईओ, सीईओ तो किसी कंपनी में एक ही होता है, यूनिक होता है, तो सीईओ के पहले भी द यूज करेंगे। हमारे स्कूल में प्रिंसिपल होती है भैया, आप प्रिंसिपल के पहले भी द का यूज करते हो क्योंकि प्रिंसिपल भी तो यूनिक है। क्या किसी स्कूल में दो प्रिंसिपल होता है क्या? नहीं होता ना। तो जितनी भी यूनिक ऑब्जेक्ट्स हैं, पहला इस्तेमाल यही होता है, जितनी भी यूनिक ऑब्जेक्ट्स हैं उनके पहले हम द का यूज करेंगे। जैसे president, prime minister, chief minister, किसी स्टेट में एक ही चीफ मिनिस्टर तो होता है ना। अच्छा, आपके क्लास में मॉनिटर बनाया जाता है, पूरे क्लास में एक ही तो मॉनिटर होता है ना, यूनिक मॉनिटर, इसलिए मॉनिटर नहीं द मॉनिटर कहोगे। तो पहला यूज देख लिया कि भैया जितने भी यूनिक ऑब्जेक्ट्स हैं उनके पहले हम द का यूज करेंगे। दूसरा यूज, अब दूसरे यूज में हम जानते हैं कि भैया the is used before superlative degree. अब सुपरलेटिव डिग्री क्या होता है?
मान लो तीन लोग हैं, ठीक है, अ, तीन भाई हो तुम लोग, मान लो, अ, एक सबसे छोटे वाले भाई को कहते हैं क्या बात है ये बड़ा चालाक है, दूसरे भाई को कहता हूं ये वाला भाई उससे भी चालाक है, और तीसरे को कहता हूं वाह ये तो सबसे ज्यादा चालाक है। तो जो सबसे ज्यादा है वो हो गया सुपरलेटिव डिग्री। नहीं समझे? English में पढ़ते हैं। एडजेक्टिव्स की तीन डिग्री होती है, आपको पता होना चाहिए, एक पॉजिटिव, एक कंपैरेटिव और एक सुपरलेटिव डिग्री। इतना पता है। जैसे good, better, best, bad, worse और वर्स्ट, क्लेवर, क्लेवरर और क्लेवरेस्ट, हाई, हायर और हाईएस्ट, ठीक है। तो जो लास्ट वाली डिग्री है इसको कहते हैं हम सुपरलेटिव डिग्री। हैंडसम का more handsome, most handsome, beautiful, more beautiful, most beautiful. तो जो लास्ट वाली डिग्री है इसको सुपरलेटिव डिग्री कहते हैं। और दुनिया में कभी भी सुपरलेटिव डिग्री किसी भी सेंटेंस में इस्तेमाल हो उसके पहले द का यूज होता है। एग्जांपल दूं, जैसे honesty is the best policy, आपने देखा होगा honesty is the best policy. एक और एग्जांपल लेता हूं, Himalayas, the Himalayas, actually the Himalayas are the highest range in India. Highest के पहले क्या लगाया? द का इस्तेमाल किया। तो भाई जब कभी भी सुपरलेटिव डिग्री कहीं पर भी देखो, हाईएस्ट देखो, क्लेवरेस्ट देखो, ठीक है, मोस्ट देखो, तो जितनी भी सुपरलेटिव डिग्री है उनके आगे आप आंख बंद करके द का इस्तेमाल कर दोगे। 9th एंड 10th में कई सारे गैप फिलिंग के क्वेश्चन मैंने देखे हैं जहां पर सुपरलेटिव डिग्री के आगे ए और एन लगा देता है, और वहीं पर आपको गलती ढूंढनी होती है। ए और एन काट के आप क्या यूज करोगे? जी हां, द का इस्तेमाल करोगे। अब सुपरलेटिव डिग्री के बाद तीसरा यूज आता है द का, यूज्ड बिफोर ऑर्डिनल नंबर्स। भाई देखो नंबर दो तरीके के होते हैं, एक होता है कार्डिनल नंबर यानी 1 2 3 4 5 जिसको हम पढ़ते हैं, एक होता है ऑर्डिनल नंबर यानी order wise, first, second, third, fourth, fifth, tenth, twelfth, fifteenth, thirteenth, hundred, thousand. ये क्या है? ये ऑर्डिनल नंबर है यानी ऑर्डर वाइज नंबर है। जैसे आपने मान लो कि आप क्लास में थर्ड रैंक आते हो तो इसको क्या बोलते हो? थर्ड बोलते हो ना, यानी आपका ऑर्डर कितना है? थर्ड है, इसको ऑर्डिनल नंबर्स कहते हैं। तो भाई द का इस्तेमाल सभी ऑर्डिनल नंबर के पहले यूज होता है, यानी कहीं फर्स्ट आ गया तो फर्स्ट अकेला नहीं आएगा, द फर्स्ट आएगा, the first boy in the class. हम कहेंगे the second, the third, the fourth, जितनी भी ऑर्डिनल नंबर हैं इनके पहले द का इस्तेमाल होगा। आई होप इससे आसान कुछ नहीं है, समझ में आया? चलते हैं अपने चौथे यूज की तरफ कि भैया द और कहां पर यूज होता है। The is used before adjectives, और ऐसे adjectives that refers whole group. जब किसी पूरे ग्रुप के बारे में बात हो रही हो किसी एडजेक्टिव का इस्तेमाल हुआ हो उसके आगे हम द का इस्तेमाल करते हैं, द का यूज करते हैं। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, मैंने कहा कि भाई dash rich exploits dash poor, यानी जो अमीर लोग होते हैं वो गरीब लोगों को सताते हैं। तो यहां पर जो रिच वर्ड है ये किसी एक अमीर आदमी के बारे में नहीं बात हो रही है, ये बात हो रही है पूरे अमीर आदमी के सोसाइटी के बारे में कि जितने भी अमीर आदमी हैं वो सभी गरीबों को सताते हैं। तो ये जो रिच और पुअर, ये जो एडजेक्टिव यूज हुआ है ये पूरे ग्रुप को शो कर रहा है। इसके पहले, इन दोनों के पहले हम क्या यूज करेंगे? द का इस्तेमाल करेंगे। एक और एग्जांपल लेते हैं। हमने कहा, हमने कहा कि भाई, अ, the old, the old always speaks with experience, यानी जितने भी बुजुर्ग लोग होते हैं वो एक्सपीरियंस के साथ चीजों को बताते हैं। तो यहां पर ओल्ड यानी किसी एक ओल्ड व्यक्ति के बारे में बात नहीं हो रही, द ओल्ड यानी पूरे बुढ़ों की बात हो रही है कि जितने बूढ़े लोग होते हैं सब एक्सपीरियंस के साथ बोलते हैं। तुम्हारे दादाजी भी जीवन में कितना कुछ किया होगा उन्होंने, एक्सपीरियंस के साथ बोलते हैं ना। तो पूरे ओल्ड, जब देखो यार कोई एडजेक्टिव का इस्तेमाल हो और वो एडजेक्टिव उन जैसे सभी लोगों के लिए यूज होना, तो उसके पहले द का यूज करते हैं। जैसे हमने कहा कि, अ, हमने ऐसे कह दिया कि the intelligent always tops in the class, यानी इंटेलिजेंट के आगे द लगाया तो इंटेलिजेंट कोई एक के बारे में नहीं बात हो रही है, बात हो रही है कि जितने इंटेलिजेंट लोग हैं वही टॉप करते हैं क्लास में, इसलिए इसके पहले हमने क्या लगाया? द। तो भैया हमारा ये चौथा यूज है द का, the is used before adjectives. और कौन से adjectives? That refers to whole group. Examples मैंने नीचे दे दिया, आई होप आपको ये भी द का यूज समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं, ज्यादा नहीं है, दो चार और है, बहुत ध्यान से पढ़ते चलो। पांचवा द के यूज की तरफ चलते हैं। The is used before name of countries that includes या तो स्टेट्स या तो किंगडम या तो रिपब्लिक, यानी ऐसे देश के नाम जिनके नाम में स्टेट्स आता हो। जैसे आप बताओ कौन सा देश हो गया? जी हाँ, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो अब इनके नाम के बीच में स्टेट्स आ रहा है, तो जब भी इस देश का नाम लेंगे इसके पहले द लगाएंगे, the United States of America. कोई ऐसा देश जिसके नाम में किंगडम आ रहा हो, जैसे United Kingdom of England, United Kingdom of Britain, तो ये एक ऐसा देश है जिसमें किंगडम आ रहा है ना, तो भाई कभी भी स्टेट्स, किंगडम किसी देश के नाम के आगे देखो ना, उसके आगे द लगाना है, ठीक है। अच्छा मान लो स्टेट्स, किंगडम के अलावा रिपब्लिक आ गया, जैसे एक देश है रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड, तो रिपब्लिक आ गया है ना, तो हम केवल रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड नहीं लिखेंगे, द रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड। तो ये भी एक अजब सा रूल है हमारा और बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि भाई ऐसे देश के नाम, वैसे इंडिया के पहले द नहीं लगाओगे, ठीक है, पाकिस्तान के पहले द नहीं लगाओगे, नेपाल के पहले द नहीं लगाओगे, लेकिन ऐसे देश के नाम जिसमें स्टेट्स, किंगडम और रिपब्लिक आ जाए, इनके पहले द लगा देना है, ठीक है। तो ये रहा हमारा चौथा यूज। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट द के यूज की तरफ। तो name of country, the is also used before name of country that are in plural form. ऐसे देश के नाम जो प्लूरल में होते हैं उनके पहले भी हम द का इस्तेमाल करते हैं। कोई देश का नाम याद कर सकते हो जो प्लूरल में हो? आ, मुझे जहां तक याद है नेदरलैंड्स, जी हाँ नेदरलैंड्स पढ़ते हैं, नेदरलैंड नहीं पढ़ते, इट्स नेदरलैंड्स, प्लूरल नाम है द नेदरलैंड्स। एक और देश लेते हैं फिलीपींस, फिलीपींस नाम लेते हैं, ठीक है। फिलीपींस क्या है? फिलीपींस भी एक प्लूरल कंट्री का नाम है, इसके आगे क्या होगा? द यूज होगा, ठीक है। तो जब कभी भी देश का नाम हमारा प्लूरल हो जाए तो प्लूरल कंट्री के पहले भी हम द का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो इतने अभी जितने भी यूजेस पढ़ा है आपको समझ में आ गया होगा। दो चार और इंपॉर्टेंट यूजेस है, जैसे एक तो है कि भाई जितने भी रिवर के नेम होते हैं, जितने भी कैनॉल और डैम का नेम होता है, रिवर, कैनॉल और डैम, इनके पहले भी हम द का यूज करते हैं। जैसे एग्जाम्पल पे the Indira Gandhi canal, the Ganga, the Brahmaputra, the Yamuna river. तो जितनी भी नदी का नाम हो गया, जितनी भी कैनॉल का नाम हो गया, स्वेज कैनॉल आपने नाम सुना होगा, स्वेज कैनॉल, तो स्वेज कैनॉल नाम है प्रॉपर, नाम के पहले द यूज करेंगे, यानी किसी नदी के नाम, किसी कैनॉल यानी नहर के नाम और कोई डैम के नाम के पहले हम हमेशा द का इस्तेमाल करते हैं। आई होप समझ में आ गया। तो आज के बाद कभी भी नदी का नाम देखना, कैनॉल का नाम देखना, डैम का नाम देखना, उसके पहले आंख बंद करके द का इस्तेमाल कर दोगे। करोगे नहीं करोगे? बिल्कुल करोगे। अगले इस्तेमाल की तरफ चलते हैं। The is used before famous building names, famous museum name या फेमस मॉन्यूमेंट्स। जैसे आ, कोई भी फेमस बिल्डिंग है, कोई भी फेमस मॉन्यूमेंट है, कोई भी फेमस म्यूजियम है, इनके नाम के पहले भी द का इस्तेमाल होता है। जैसे एक नाम हम लेते हैं रेड फोर्ट यानी लाल किला, तो लाल किला फेमस बिल्डिंग है ना, तुम भी जानते हो हम भी जानते हैं। कुतुब मीनार फेमस बिल्डिंग है, तुम भी जानते हो हम भी जानते हैं। ताजमहल फेमस बिल्डिंग है, तुम भी जानते हो हम भी जानते हैं। बुर्ज खलीफा फेमस बिल्डिंग है, तुम भी जानते हो हम भी जानते हैं। तो जितनी फेमस बिल्डिंग है इनके नाम के पहले भी हम द का इस्तेमाल करते हैं। जी हाँ, कोई फेमस म्यूजियम है, जितने भी म्यूजियम के नाम हो गए, चाहे कोलकाता में बना हुआ हमारा नेशनल म्यूजियम हो गया, इसके पहले भी द नेशनल म्यूजियम लगाते हैं। तो भाई कोई आ, कोई मॉन्यूमेंट का नाम, कोई बिल्डिंग का नाम और कोई म्यूजियम का नाम जो फेमस हो ना, उसके पहले द का इस्तेमाल करते हैं। और यहीं पर द का यूज खत्म नहीं होता, दो तीन और हैं। जैसे the is used before name of holy books, यानी ऐसे बुक जो धार्मिक किताबें हों, उनके पहले भी हम द का इस्तेमाल करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर हम ले लेते हैं द भगवत गीता, द गीता लिख सकते हैं, the Ramayan, the Mahabharat, the Bible, the Quran, क्योंकि ये सभी होली बुक हैं इसलिए इनके पहले भी हम द का इस्तेमाल करते हैं। समझ में आया? और एक आखिरी यूज है कि भैया the is used before only and whole. ये दो ऐसे वर्ड हैं, ओनली और होल, इन दोनों के पहले हमेशा द का इस्तेमाल होता है। याद रखना, the is used before word only and whole. जिस भी सेंटेंस में ओनली और होल वर्ड का इस्तेमाल हो जाए उसके पहले जी हां आंख बंद करके द लगाओगे। और the is used after all, दो वर्ड है जिसके पहले द यूज होता है और एक वर्ड है जिसके बाद द यूज होता है, वो है ऑल। ऑल के बाद हमेशा द का इस्तेमाल होता है, ठीक है। अच्छा, हमने द के यूज तो पढ़ लिए, हमें ये पता चल गया कि भैया द कहां कहां इस्तेमाल होता है। जितने भी रूल्स मैंने बताए इसके अलावा द का इस्तेमाल कहीं भी और नहीं होता है। अच्छा, द का इस्तेमाल कहां नहीं होता है ये बस चुटकियों में अगले दो मिनट में जान लेते हैं कि तुमको द कहां कहां नहीं लगाना है, कहां नहीं लगाना है भैया। जैसे सबसे पहले अगर कोई डिजीज का नाम आ गया, ठीक है, कोई कंट्री का नाम आ गया, नॉर्मल कंट्री जैसे इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, ठीक है, और कोई लैंग्वेज का नाम आ गया जैसे हिंदी, इंग्लिश, फ्रेंच, रसिया। अच्छा, इसके अलावा तीन वर्ड होते हैं जैसे लंच, ब्रेकफास्ट और डिनर। इसके अलावा अगर कोई प्रॉपर नाउन है तो आप फिर से लिस्ट देख लो किसके किसके पहले हम द का इस्तेमाल नहीं करते। कोई बीमारी का नाम हो गया, इसके अलावा कोई देश का नाम हो गया, कोई लैंग्वेज का नाम हो गया, लंच, ब्रेकफास्ट और डिनर, ये तीन ऐसे वर्ड है जिसके पहले कभी भी द यूज नहीं होता। और कोई प्रॉपर नाउन है जैसे प्रेम, तो द प्रेम नहीं हो सकता, ठीक है। तो this is all about a, an और द. और आई होप आपको थ्रू आउट द वीडियो पढ़ने में बहुत मजा आया होगा। वीडियो सच में अच्छी लगी ना तो दिल से वीडियो को लाइक कर दो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, अपने छोटे भाइयों के साथ जो ए, एन और द का यूज अभी तक नहीं जानते हैं। तो मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो में, तब तक ख्याल रखिए अपना, अपनों का। बाय बाय, लव यू ऑल, जय हिंद मेरे दोस्त।